हेलो दोस्तों, Notify Knowledge में आपका स्वागत है। और फ्रेंड, आज हम लोग बात करने वाले हैं UP Scholarship 2023-24 के बारे में। फ्रेंड, आप लोग जो है अपने करंट स्टेटस के माध्यम से जान पाएंगे किन छात्रों के फॉर्म को समाज कल्याण विभाग के द्वारा वेरीफाइड किया जा रहा है, किन छात्रों के फॉर्म को समाज कल्याण विभाग के द्वारा रिजेक्ट किया जा रहा है और किन छात्रों का करंट स्टेटस अभी अपडेट होना बाकी है, जिनका अभी भी यहाँ पे अपडेट नहीं हुआ है, या तो पेंडिंग या तो सस्पेक्ट हो रहा है, कब तक उनका अपडेट कर दिया जाएगा। और जिन छात्रों का करंट स्टेटस अभी शो नहीं हो रहा, वी आर सॉरी लेके आ रहा है, कब तक उनका जो है फिक्स कर दिया जाएगा। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको वीडियो में मिलने वाला है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा, अगर आप लोग नए होंगे या फिर मेरे चैनल पे पहली बार आए होंगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, नए होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फ्रेंड, यहाँ पे सबसे पहले हम बात करने वाले हैं उन छात्रों का जिनका या तो करंट स्टेटस पेंडिंग है या तो सस्पेक्ट है, कब तक उनका जो है यहाँ पे अपडेट किया जाएगा, जिनका अभी वी आर सॉरी लिख के आ रहा है कब तक उसको फिक्स कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड, यहाँ पे आप लोग जो है स्क्रीन पे देख पा रहे हो वी आर सॉरी यहाँ पे लिख के आ रहा है। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे पहले ही बता चुका हूँ, ये जो प्रॉब्लम देखने को मिल रही है यहाँ पे रिन्यू वाले कैंडिडेट, ठीक है ना, ओनली जो है यहाँ पे जितने भी रिन्यू कैंडिडेट हैं वो भी किसमें, पोस्ट मैट्रिक, ठीक है ना, post matric other than inter में जितने भी यहाँ पे रिन्यू कैंडिडेट हैं वो लोग जब अपना करेंट स्टेटस यहाँ पे चेक कर रहे हैं तो उनमें जो है वी आर सॉरी लिख के यहाँ पे आ रहा है। और ये जो समस्या है लगातार तीन से लेकर चार दिन हो गई है और अभी तक इसको जो है फिक्स नहीं किया गया है। छात्र बहुत ज्यादा परेशान है और लगातार कमेंट कर रहे हैं कि सर अभी मेरा जो स्टेटस यहाँ पे चेंज नहीं हुआ है, अभी भी यहाँ पे वी आर सॉरी लिख के आ रहा है, कब तक इसको जो है फिक्स कर दिया जाएगा, कब तक हम लोग जो है अपना करंट स्टेटस यहाँ पे चेक कर पाएंगे, ठीक है ना। बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जो जो मतलब जिनके फॉर्म को समाज कल्याण विभाग के द्वारा वेरीफाइड कर दिया गया था, वो लोग भी कमेंट कर रहे हैं कि कहीं सर हमारे स्टेटस चेंज ना हो जाए, कहीं हमारा जो है सस्पेक्ट फिर से ना हो जाए, मेरा पहले वेरीफाइड शो कर रहा था। तो मैं इन छात्रों को यहाँ पे आश्वासन दिला दूं, अगर जितने भी कैंडिडेट हैं जिनका फॉर्म जो है समाज कल्याण विभाग के द्वारा वेरीफाइड कर दिया जाता है तो दोबारा उनका जो है ना तो सस्पेक्ट डाला जाता है ना तो रिजेक्ट किया जाता है, ठीक है ना। अगर जितने भी कैंडिडेट हैं अगर उनके फॉर्म को वेरीफाइड कर दिया गया है तो वो वे छात्र बिल्कुल परेशान ना हो, उनका जो है यहाँ पे वेरीफाइड हो गया है तो वो जो है डेंजरस जोन से बाहर है। वो लोग क्या करें, अब बाईस तारीख का वेट करें, बाईस तारीख तक आप लोग की जो स्कॉलरशिप है आपके बैंक अकाउंट में होगी, जिनका भी यहाँ पे फॉर्म समाज कल्याण विभाग के द्वारा वेरीफाइड कर दिया गया, ठीक है ना। अब यहाँ पे परेशान वे छात्र हैं जिनका या तो पेंडिंग था, जिनका या तो सस्पेक्ट था, ठीक है ना। देखिए वी आर सॉरी फिक्स करने का कोई एक्यूरेट डेट नहीं है, समाज कल्याण विभाग को इसको जो है दो से लेकर तीन दिन के अंदर जो है इसको फिक्स कर देना चाहिए, बट अभी तक जो है इसको फिक्स नहीं किया गया, ठीक है ना। तो जितने भी छात्र हैं रिन्यू वाले post matric other than inter में, उनको बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं। आप लोग थोड़ा सा धैर्य बना रखिए। अगर आप लोग का फॉर्म पहले पेंडिंग शो कर रहा था या तो सस्पेक्ट यहाँ पे शो कर रहा था, तो हाई प्रायोरिटी ये है कि जब भी यहाँ पे इसको फिक्स किया जाए और जब भी आप लोग अपना करेंट स्टेटस शो करें, मतलब स्टेटस शो हो, तो मे भी यहाँ पे पॉसिबिलिटी यही बनती है कि आप लोग का जो करेंट स्टेटस है यहाँ पे वेरीफाइड शो हो, ठीक है ना। तो आपको बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। बारह मार्च से पहले पहले ये जो इसका प्रॉब्लम है इसका सोल्यूशन मतलब निकाल लिया जाएगा और जितने भी post matric other than inter में रिन्यू वाले कैंडिडेट है वे लोग जो है अपना यहाँ पे करेंट स्टेटस चेक कर पाएंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे आज भी इसको जो है रिसॉल्व कर दिया जा सकता है, कल भी किया जा सकता है, परसों भी किया जा सकता है, तो इसका कोई एक्यूरेट और एग्जैक्ट टाइम नहीं है। इसलिए जितने भी रिन्यू वाले कैंडिडेट है वो लोग आप मतलब बिल्कुल परेशान ना हो। ये जो समस्या है post matric other than inter में जितने भी रिन्यू कैंडिडेट है, जितने भी, चाहे general, OBC, SC, ST, minority, सभी में ये वाली समस्या आ रही है, ठीक है ना। तो आप लोग जो है चैनल पे बने रहिए, मैं जो है टेलीग्राम का लिंक जो है कमेंट में पिन कर दूंगा, तो आप लोग जो है वहां पे जाके ज्वाइन हो जाइए। वहां पे भी मैं अपना इन्फॉर्मेशन जो होता है वहां पे जो भी नोटिस आता है मैं वहां पे प्रोवाइड कर देता हूँ, ठीक है ना। तो जितने भी कैंडिडेट हैं अभी तक ज्वाइन नहीं हुए तो ज्वाइन हो जाइए। बाकी इसको लेके आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपका सस्पेक्ट है, पेंडिंग है, तो मे बी I hope कि आप लोग के फॉर्म को समाज कल्याण विभाग द्वारा वेरीफाइड कर दिया जाए, ठीक है। अब फ्रेंड बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके करेंट स्टेटस में यहाँ पे सस्पेक्ट शो हो रहा है, ठीक है ना। तो जितने भी यहाँ पे सस्पेक्ट वाले छात्र हैं, कुछ भी यहाँ पे हो, चाहे सस्पेक्ट एज हो, चाहे enrolment number mark not match with university uploaded data वाला मतलब हो, चाहे UP board, ICSE board, CBSE board वाला रीजन हो, चाहे सस्पेक्ट एज वाला रीजन हो, चाहे आपका जो है डुप्लीकेट इनकम सर्टिफिकेट वाला रीजन हो, मतलब एवरीथिंग ए टू जेड अगर आपके करेंट स्टेटस में यहाँ पे कुछ भी सस्पेक्ट रीजन शो कर रहा है, तो बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जो कमेंट कर रहे थे कि सर हमारी जो समस्या है लगातार बनी हुई है, अभी तक ये जो स्टेटस है अपडेट नहीं हुआ है, चेंज नहीं हुआ है, कब तक इसको जो है अपडेट किया जाएगा। तो मैं यहाँ पे आपको इन्फॉर्म कर दूं, अगर आपके करंट स्टेटस में यहाँ पे कुछ भी सस्पेक्ट शो हो रहा है या तो अभी भी आपके करंट स्टेटस में यहाँ पे पेंडिंग शो हो रहा है, ठीक है ना। मैं यहाँ पे दो कैंडिडेट के लिए बातें करने वाला हूँ, या तो अगर आपके करंट स्टेटस में पेंडिंग शो हो रहा होगा या तो कुछ भी यहाँ पे सस्पेक्ट शो हो रहा होगा, आपको बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। आप लोग के फॉर्म को बारह मार्च, ठीक है ना, देखिए ये समाज कल्याण विभाग के द्वारा ये लास्ट टाइम रखा गया है कि बारह मार्च तक जितने भी कैंडिडेट होंगे post matric inter, post matric other than inter के उन सभी छात्रों के फॉर्म को वेरीफाइड किया जाएगा और बारह मार्च तक जितने भी पेंडिंग वाले छात्र हैं, जितने भी सस्पेक्ट वाले छात्र हैं, उन सभी छात्रों के करेंट स्टेटस में बदलाव देखने को मिलेंगे। अगर अभी भी आपका यहाँ पे सस्पेक्ट हो रहा है तो आप लोग जो है थोड़ा सा वेट कीजिए। जैसे आप लोग जो है इतना वेट किए हैं, ठीक है ना, दो महीने तीन महीने आप लोग वेट किए हैं, वैसे आप लोग जो है दो से लेकर चार दिन और वेट कीजिए। दो चार दिन के अंदर जो है दूध का दूध पानी का पानी यहाँ पे हो जाएगा। अगर आप लोगों ने अपने फॉर्म को बिल्कुल सही भरा होगा और कॉलेज ने भी आप लोग के फॉर्म को यहाँ पे बिल्कुल सही भर के फॉरवर्ड किया होगा तो आप लोग के आप लोग के फॉर्म को वेरीफाइड होने से कोई नहीं रोक सकता। बट अगर आपके फॉर्म में यहाँ पे कुछ गड़बड़ी है और आप लोगों ने सुधार नहीं किया होगा, करेक्शन नहीं किया होगा, तो यहाँ पे हाई चांसेस बनते हैं कि आप लोग के फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जाए, ठीक है ना। बट आप लोग थोड़ा सा वेट कीजिए, बारह मार्च से पहले पहले आप लोग के फॉर्म में यहाँ पे बदलाव देखने को मिल सकते हैं जितने भी सस्पेक्ट और पेंडिंग वाले छात्र हैं। और फ्रेंड यहाँ पे लगातार जो है समाज कल्याण विभाग के द्वारा वेरिफिकेशन की प्रक्रिया स्टार्ट है और लगातार पर डे हर एक बच्चे का फॉर्म जो है यहाँ पे वेरीफाइड किया जा रहा है और उसके करेंट स्टेटस में बदलाव देखने को मिल रहा है, ठीक है ना। तो आप लोग भी थोड़ा सा धैर्य और सब्र बनाए रखें।
अब फ्रेंड यहाँ पे हम बात करने वाले हैं किन छात्रों के फॉर्म को समाज कल्याण विभाग के द्वारा वेरीफाइड किया जा रहा है, ठीक है ना। क्या सस्पेक्ट फॉर्म वेरीफाइड हो रहे हैं, क्या पेंडिंग फॉर्म वेरीफाइड हो रहे हैं, तो उसके लिए मैं आपको लाइव प्रूफ के तौर पे कुछ दिखा देता हूँ स्टेटस जो समाज कल्याण विभाग के द्वारा वेरीफाइड किए गए हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मेरे पास एक करंट स्टेटस है जो mark result time mismatch attendance percentage less than 75%, मतलब ये सब उनके करंट स्टेटस में शो कर रहा था। और इनका जो मतलब कोर्स है बीए, मतलब bachelor of art third year के कैंडिडेट हैं, ओबीसी कास्ट से बिलोंग करते हैं। इन्होंने अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट जो है छः एक दो हज़ार चौबीस को किया था और इनके फॉर्म को कॉलेज ने तेईस एक दो हज़ार चौबीस को यहाँ पे फॉरवर्ड कर दिया था, ठीक है ना। तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि बैचलर ऑफ आर्ट यानी कि बीए थर्ड ईयर के कैंडिडेट हैं जो ओबीसी कास्ट से बिलोंग करते हैं, जिन्होंने अपने फॉर्म में फाइनल सबमिट जो है छः एक दो हज़ार चौबीस को किया था। कॉलेज ने इनके फॉर्म को फॉरवर्ड तेईस एक दो हज़ार चौबीस को किया था और इनके फॉर्म को जो है समाज कल्याण विभाग के द्वारा एक मार्च दो हज़ार चौबीस को वेरीफाइड कर दिया गया, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मेरे पास एक करंट स्टेटस है जिनमें जो है enrolment number mark not matched with university uploaded data वाला रीजन शो करा था। इन्होंने अपने फॉर्म को जो है पाँच बारह दो हज़ार तेईस को यहाँ पे फाइनल सबमिट किया था, किया था और इनके फॉर्म को कॉलेज ने बीस एक दो हज़ार चौबीस को फॉरवर्ड किया, ठीक है ना। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि मैक्सिमम मार्क जो है आठ सौ का है, ऑब्टेंड मार्क जो है पाँच सौ तिरासी का है। यहाँ पे अटेंडेंस परसेंटेज जो है यहाँ पे एट्टी परसेंट दिया गया है और इनके करंट स्टेटस में सस्पेक्ट रीजन शो करा था। अब इनका जो करंट स्टेटस है यहाँ पे वेरीफाइड कर दिया गया है, उसको भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एक कैंडिडेट थे जिसका मैंने इसके पहले मतलब स्क्रीनशॉट आपको दिखाया था, जिनके करंट स्टेटस में क्या था, कुछ यहाँ पे सस्पेक्ट शो कर रहा था, मतलब यहाँ पे enrolment number mark not match with university uploaded data थी। ये छात्र का फॉर्म जो है यहाँ पे वेरीफाइड कर दिया गया है। वेरीफाई जो है सात मार्च दो हज़ार चौबीस को किया गया था और यहाँ पे आप लोग जो है डाटा मिलान कर सकते हैं। यहाँ पे इन्होंने अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट पाँच बारह दो हज़ार तेईस को किया था। इनके फॉर्म को कॉलेज ने बीस एक दो हज़ार चौबीस को फॉरवर्ड किया है और इनका जो है मैक्सिमम मार्क आठ सौ का था और यहाँ पे ऑब्टेन्ड मार्क जो है पाँच सौ तिरासी है और यहाँ पे अटेंडेंस परसेंटेज भी आप लोग दे सकते हैं एट्टी परसेंट है, ठीक है ना। इनके फॉर्म को यहाँ पे वेरीफाइड कर दिया गया। मेरा मेन उद्देश्य क्या है दिखाने का, यहाँ पे जितना भी मतलब सस्पेक्ट वाला फॉर्म है उसको जो है यहाँ पे समाज कल्याण विभाग के द्वारा वेरीफाइड किया जा रहा है। बहुत सारे छात्र हैं जो परेशान हो रहे थे कि मेरे फॉर्म को रिजेक्ट न किया जाए। देखिए फॉर्म किसका यहाँ पे वेरीफाइड हो रहा है, देखिए अगर आप लोग ने अपने फॉर्म को बिल्कुल सही भरा है, आप लोग के एंड से फॉर्म सही भरा गया है, तो आप लोग के फॉर्म को कोई भी यहाँ पे रिजेक्ट नहीं कर सकता, ठीक है ना। आप लोग का फॉर्म यहाँ पे हंड्रेड परसेंट वेरीफाइड किया जाएगा, ठीक है ना। तो जितने भी छात्र हैं जिनको लग रहा है कि उन्होंने अपने फॉर्म को बिल्कुल सही भरा है तो उनको बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपके करंट स्टेटस में कुछ भी यहाँ पे सस्पेक्ट शो हो रहा है, आप ऐसा मत सोचिए कि मेरा सस्पेक्ट हो रहा है तो मेरे फॉर्म को रिजेक्ट किया जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। बस आपके अंदर एक छोटा सा भ्रम है, ठीक है ना, ये अवधारणा बन गई है कि कहीं सस्पेक्ट हो रहा है कहीं रिजेक्ट ना कर, कर दिया जाए, ठीक है ना। तो आपको बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं। मैंने आपको यहाँ पे लाइव प्रूफ के तौर पर दिखाया कि यहाँ पे सस्पेक्ट रीजन शो करा था, बट इनके फॉर्म को जो है वेरीफाइड किया गया और आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये लेटेस्ट का है, ठीक है ना, सात बारह दो हजार चौबीस, वो भी ये फ्रेश कैंडिडेट नहीं है, यहाँ पे ये जो है रिन्यू कैंडिडेट है, ठीक है ना। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि फॉर्म जो है लगातार यहाँ पे वेरीफाइड किया जा रहा है और छोटी मोटी गलतियां आप लोग की माफ है, आप उसको इग्नोर कीजिए, ठीक है ना। तो यहाँ पे मैं बता दूं किन छात्रों का फॉर्म वेरीफाइड किया जाएगा। अगर आप लोग के करंट स्टेटस में यहाँ पे पेंडिंग शो हो रहा है उन सभी छात्रों के फॉर्म को वेरीफाइड किया जाएगा। सस्पेक्ट फॉर्म यहाँ पे वेरीफाइड हो रहा है, जैसे कि मैंने आपको लाइव प्रूफ यहाँ पे दिखाया है। अगर आप लोगों ने अपने फॉर्म को बिल्कुल सही भरा है और कॉलेज ने भी आप लोग के फॉर्म को यहाँ पे सही भर के फॉरवर्ड किया गया है तो उन सभी छात्रों को बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। आपका चाहे पेंडिंग हो चाहे सस्पेक्ट हो रहा, उन सभी छात्रों के फॉर्म को समाज कल्याण विभाग द्वारा वेरीफाइड कर दिया जाएगा। बारह मार्च से पहले पहले जितने भी पेंडिंग सस्पेक्ट वाले छात्र हैं उन सभी छात्रों के फॉर्म को वेरीफाइड कर दिया जाएगा, ठीक है। अब फ्रेंड यहाँ पे आप लोग के लिए हम बातें करने वाले किन छात्रों के फॉर्म को समाज कल्याण विभाग के द्वारा यहाँ पे रिजेक्ट किया जा रहा है, ठीक है ना। अब यहाँ पे हम रिजेक्ट वाला स्टेटस आपको दिखाने वाले हैं कि किनका फॉर्म जो है रिजेक्ट किया जा रहा है। तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि rejected by district scholarship committee show हो रहा है और इनका जो है यहाँ पे रीजन भी बता दिया गया, ठीक है ना। अब ये जो है आईटीआई फर्स्ट ईयर के कैंडिडेट थे, इनके फॉर्म को क्यों रिजेक्ट किया गया है मैं आपको यहाँ पे बता दूं। देखिए अगर आप लोग अपना आईटीआई में एडमिशन कराते हैं तो आप लोग जो है टेंथ के बेस पे अपना एडमिशन कराते हैं, ठीक है ना। तो टेंथ पास होने से लेके आईटीआई में एडमिशन कराने तक का जो यहाँ पे गैप होना चाहिए, ठीक है ना, जो यहाँ पे बीच में जो आपका गैप होता है ना, ये छह साल से ऊपर नहीं होना चाहिए। अगर आप लोगों ने अपना हाई स्कूल पास कर लिया है और आईटीआई में अपना एडमिशन कराया हुआ है, अगर छह साल से ऊपर गैप है तो उस कंडीशन में आपके फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जाएगा और इन्हीं वजह से इनके फॉर्म को जो है यहाँ पे रिजेक्ट किया गया है, ठीक है ना। तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि सस्पेक्ट एज की वजह से एक कैंडिडेट का फॉर्म जो है समाज कल्याण विभाग के द्वारा रिजेक्ट कर दिया गया है। रिजेक्ट का आप लोग डेट भी दे सकते हैं कि 4 मार्च 2024 है, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि rejected by district scholarship committee, उसका रीजन क्या था कि इनका जो अटेंडेंस परसेंटेज था ये लेस देन 75%, यानी कि आप लोग का जो अटेंडेंस होना चाहिए या तो 75% होना चाहिए या तो 75% से ऊपर होना चाहिए। अगर आप लोग का अटेंडेंस जो है 75% से कम होता है तो उस कंडीशन में आप लोग के फॉर्म को समाज कल्याण विभाग के द्वारा रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि rejected by district scholarship committee और यहाँ पे रीजन क्या बताया गया है कि less than 60% in twelfth, अगर आप लोगों का यहाँ पे ट्वेल्थ में 60% से कम है तो उस कंडीशन में आप लोग के फॉर्म को यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया जाएगा। आप लोग जो है इंटर के बेस पे अपना एडमिशन करा रहे हैं, यानी कि इंटर करने के बाद आप किसी यूजी कोर्स में एडमिशन करा रहे हैं तो आपका जो है इंटर में साठ परसेंट या तो उससे ऊपर होना चाहिए, अगर उससे कम है तो उस कंडीशन में आपके फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जाएगा।
तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि rejected by district scholarship committee, reason क्या था कि बिलो 50% मार्क, यानी कि गत वर्ष में अगर आपका 50% से कम रहेगा तो भी आप लोग के फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जिन भी छात्रों के करंट स्टेटस में ये वाला रीजन शो करेगा उनके भी फॉर्म को समाज कल्याण विभाग का द्वारा रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इसका मतलब यही होता है कि आप लोगों ने अपने फॉर्म का रजिस्ट्रेशन किया, फाइनल सबमिट किया, बट कॉलेज ने आप लोग के फॉर्म को यहाँ पे फॉरवर्ड नहीं किया। अगर कॉलेज ने आप लोग के फॉर्म को फॉरवर्ड नहीं किया गया किया होगा, चाहे आपने करेक्शन के बाद अपना फॉर्म जमा किया होगा या तो आप लोगों ने फॉर्म भरा होगा, तो अगर आपके फॉर्म को कॉलेज ने फॉरवर्ड नहीं किया तो उस कंडीशन में आपके फॉर्म को समाज कल्याण विभाग के द्वारा रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि सेल्फ सेल्फ इनकम सर्टिफिकेट की वजह से एक कैंडिडेट के फॉर्म को समाज कल्याण विभाग के द्वारा रिजेक्ट कर दिया गया, ठीक है ना। यहाँ पे मैंने जितने भी यहाँ पे छात्रों के फॉर्म रिजेक्ट किए गए हैं समाज कल्याण विभाग के द्वारा, पूरा मैंने आपको बता दिया कि किस कारण से उनके फॉर्म को रिजेक्ट किया गया है। बट यहाँ पे एक पॉइंट मैं आपको यहाँ पे बता दूं, देखिए जरूरी नहीं कि आप लोग के फॉर्म को भी यहाँ पे समाज कल्याण विभाग के द्वारा उसी रीजन की वजह से यहाँ पे रिजेक्ट किया जाए जो मैंने आप लोग को दिखाया, ठीक है ना। मैंने कि आप लोग को पहले ही बताया है कि यहाँ पे रिजेक्ट होने का यहाँ पे 50-50% का चांस होता है, कुछ आपके किस्मत के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप लोग की किस्मत सही होती है, अगर किसी समाज कल्याण डिपार्टमेंट मतलब कुछ सही होते हैं, कहीं कहीं डिस्ट्रिक्ट वाले बहुत अच्छे होते हैं जो आप लोग के फॉर्म को थोड़ी बहुत जो गलतियां होती है उस वजह से आप इग्नोर करते हैं और आप लोग के फॉर्म को यहाँ पे वेरीफाइड कर देते हैं। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो कमेंट किए थे, जो अपना स्क्रीनशॉट खुद भेजे थे, जो कहते कि सर हमने खुद अपने नाम का यहाँ पे इनकम सर्टिफिकेट लगाया था, बट हमारे फॉर्म को समाज कल्याण विभाग के द्वारा यहाँ पे वेरीफाइड कर दिया गया है। बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जो बहुत कुछ गलतियां कर दिए थे फॉर्म भरते समय, बट उनके फॉर्म को यहाँ पे वेरीफाइड कर दिया गया, ठीक है ना, रिजेक्ट नहीं किया गया। बट बहुत सारे छात्र ऐसे थे मतलब जो छोटी बहुत गलतियां किए थे उनके फॉर्म को समाज कल्याण विभाग के द्वारा मतलब रिजेक्ट किया गया है। तो आप लोग ज्यादा परेशान मत होइए, अगर आपके फॉर्म को यहाँ पे गलती भी होगी, कुछ गलत आप लोगों ने फिल किया होगा, तो आप लोग फाइनल स्टेटस मतलब स्टेटस आने का वेट कीजिए। फाइनल स्टेटस से ही यहाँ पे डिसाइड हो पाएगा कि आप लोग जो है एलिजिबल हैं या फिर एलिजिबल नहीं है, ठीक है ना। तो ये सब जो डिसीजन है बारह मार्च तक बन जाएगा। बारह मार्च से पहले पहले आप लोग को पता चल जाएगा कि आप लोग जो है स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल है या फिर नहीं है, ठीक है ना। तो फ्रेंड ये रही कंप्लीट इन्फॉर्मेशन, में भी आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी, वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी ही वीडियो पाने के लिए चैनल से जुड़े रहिए। कुछ भी डाउट हो, कुछ भी प्रॉब्लम हो, कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and keep watching.